सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार से आखिर क्यों कहा कि व्यक्ति की आजादी के साथ सुप्रीम कोर्ट खिलवाड़ नहीं होने देगा? दोस्तों, जीएसटी कानून को लेकर मोदी सरकार सुप्रीम कोर्ट में बुरा फंस गई है। मोदी सरकार की एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ने रातों की नींदें उड़ा दी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार से जीएसटी कानून को लेकर हुई गिरफ्तारियों की सारी रिपोर्ट मांगी है, सारी लिस्ट मांगी है। क्या क्या हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, कैसे मोदी सरकार की गलती सुप्रीम कोर्ट में रंगे हाथों पकड़ी गई है, बताएंगे विस्तार से आपको इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर सुनिएगा दोस्तों। नमस्कार, स्वागत है आपका देशनीति में।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार को साफ-साफ शब्दों में कहा है कि सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेगा कि किसी भी व्यक्ति की आजादी के साथ खिलवाड़ हो, किसी का भी उत्पीड़न हो। सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार को जमकर फटकार लगाई है और लगाए भी क्यों ना दोस्तों। मोदी सरकार के खिलाफ एक दो नहीं पूरे दो सौ इक्यासी याचिका सुप्रीम कोर्ट में दर्ज हुई है। जीएसटी कानून की धारा उनहत्तर का गलत इस्तेमाल करके मोदी सरकार लोगों को गिरफ्तार कर अपनी शक्तियों का दुरुपयोग कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार से GST एक्ट के तहत एक से पांच करोड़ रुपए के डिफॉल्ट के लिए जारी किए गए नोटिस और गिरफ्तारियों का डाटा मांगा है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस संजीव खन्ना, एम एम सुंदरेश और बेला एम त्रिवेदी की बेंच ने मोदी सरकार की ओर से पेश हुए additional solicitor general S V Raju को कहा कि आप पिछले तीन सालों के डेटा आंकड़े निकालें और GST एक्ट के तहत एक से पांच करोड़ रुपए तक के आरोपी कौन-कौन हैं उसकी गंभीरता को हम देखेंगे, आप उसे जमा करें। और साथ ही उन्होंने कहा कि हर मामले में गिरफ्तारी करना बिल्कुल ठीक नहीं है, हम ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे कि किसी भी व्यक्ति की आजादी के साथ खिलवाड़ हो, किसी का भी उत्पीड़न हो। सभी मामलों में लोगों को सलाखों के पीछे नहीं भेजा जा सकता। बेंच ने कहा कि धोखाधड़ी के मामले और अनजाने में हुए चूक के बीच काफी अंतर होता है। दो सौ इक्यासी याचिकाकर्ताओं ने मोदी सरकार पर आरोप लगाया है कि सत्ता का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। जीएसटी कानून की धारा उनहत्तर और पीएमएलए का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। जीएसटी की धारा उनहत्तर में गिरफ्तारी का प्रावधान है, जिसका दुरुपयोग कर मोदी सरकार जनता को परेशान कर रही है। दरअसल याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश सीनियर एडवोकेट सिद्धार्थ लूथरा ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि GST एक्ट के तहत अधिकारी अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करते हैं। मोदी सरकार सत्ता का इस्तेमाल करके जनता को परेशान कर रही है। गिरफ्तारी नहीं की जाती है, लेकिन लोगों को नोटिस जारी करके गिरफ्तारी की धमकी दी जाती है। ये लोगों की स्वतंत्रता को कम कर रहा है और गिरफ्तारी से पहले टैक्स पेयर्स पे कितने पैसों का आरोप है ये भी नहीं बताया जाता है। दोस्तों, मोदी सरकार की ओर से वहीं पेश हुए additional solicitor general S V Raju ने मोदी सरकार की ओर से क्या-क्या दलील दी है बताएंगे आपको।
उन्होंने ये कहा है कि सेंट्रल GST Act के तहत नोटिस और गिरफ्तारियों से जुड़ा डेटा तो वो इकट्ठा करेंगे। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि राज्यों से संबंधित ऐसी जानकारी इकट्ठा करना मुश्किल होगा, लेकिन वो अगली सुनवाई के दिन बेंच के सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। मामलों की अगली सुनवाई दोस्तों 9 मई को होगी। सुप्रीम कोर्ट ने खास तरीके से सॉलिसिटर जनरल एसवी राजू को बताया है कि जानकारी लिखित में होनी चाहिए। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जिस जीएसटी की बात यहां हो रही है वो प्रावधान असल में है क्या। तो जीएसटी यानी गुड्स एंड सर्विस टैक्स एक इनडायरेक्ट टैक्स है। इसे variety of previous indirect tax यानी VAT, service tax, purchase tax, excise duty और कई इनडायरेक्ट टैक्स को रिप्लेस करने के लिए 2017 में लागू किया गया था। जीएसटी में 5, 12, 18 और 28 प्रतिशत के चार स्लैब हैं और जिस एक्ट के तहत ये बवाल हो रहा है यानी धारा उनहत्तर, वो असल में है क्या? तो असल में इसमें किसी भी सरकारी अधिकारी के पास ये ताकत होता है कि वो किसी भी व्यक्ति ने अगर जो है धारा 132 की उपधारा 1 के खंड ए बी सी डी के खिलाफ तो कोई अपराध किया गया हो, उन्हें अगर ऐसा महसूस होता है तो कोई भी अधिकारी उन्हें गिरफ्तार कर सकता है और 24 घंटों के अंदर उन्हें मजिस्ट्रेट के सामने पेश भी कर सकता है। दोस्तों Modi Sarkaar ने अप्रैल 2024 में गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी जीएसटी से रिकॉर्ड 2.4 लाख करोड़ रुपए जुटाए हैं। ये अब तक का किसी भी महीने जुटाया गया हाईएस्ट जीएसटी कलेक्शन है। दोस्तों ये एक तरह का एक्स्ट्रा कर या फिर एक्स्ट्रा टैक्स है जो 2 लाख करोड़ कमाने वाला और 2000 रुपए कमाने वाला दोनों एक ही समान चुकाता है और ऐसे में गिरफ्तारी का ये प्रावधान पीएमएलए के साथ भी जुड़ता है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि अगर आपको गिरफ्तारी करनी है तो उससे पहले आपको लिखित में उसका कारण भी बताना होगा, वरना ऐसे तो कोई भी कभी भी किसी को भी उठा लेगा, दादागिरी दिखा देगा। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई के बाद जो Modi Sarkaar जीएसटी के द्वारा 2 लाख करोड़ जमा हुई राशि पे खुश हो रहे थे, वो शायद कहीं ना कहीं सब पानी में बह गया है। बाकी आप क्या कहना चाहेंगे इस सुनवाई पे, अपनी राय हमें अपने विचार जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और 9 मई को दोस्तों पता चलेगा कि Modi Sarkaar द्वारा जमा किए गए आंकड़े कितने सही हैं और कितने गलत। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए देशनीति। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। धन्यवाद। आप देख रहे हैं देशनीति, मैं आपके साथ गेटी भाव्या। देखते रहे सच्ची और बेबाक पत्रकारिता।